शराबबंदी वाले गुजरात राज्य में शराब की तस्करी काफी आम हो चली है। एक ऐसा ही मामला वडोदरा जिला के करजण में उजागर हुआ है, जहां नेशनल हाईवे नंबर 48 पर करजण भरथाणा टोल नाका निकट से बड़ी मात्रा में विदेशी शराब का जत्था बरामद हुआ है। आइसर गाड़ी में विदेशी शराब की दो पेटियां बरामद हुई है, जिसकी तस्करी की जा रही थी। जिला एलसीबी पुलिस ने पूर्व सूचना के आधार पर आइसर गाड़ी को रोककर जांच की, जिसमें दो पेटी शराब बरामद हुई है। इस मामले में जिला एलसीबी ने ग्यारह लाख चवालीस हजार आठ सौ रुपयों का मुद्दामाल जब्त किया है और एक आरोपी को भी गिरफ्तार किया गया है। एलसीबी पुलिस ने विदेशी शराब, आइसर गाड़ी मिलाकर इक्कीस लाख उनसाठ हजार आठ सौ रुपये का मुद्दामाल कब्जा कर ये शराब कहां से लाई गई थी और कहां ले जाई जा रही थी उसकी तफ्तीश शुरू कर दी है। एलसीबी पुलिस ने प्रोहिबिशन और मुद्दामाल के साथ आरोपी को जांच के लिए करजण पुलिस को सौंप दिया है।